जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं साल 2024 धनु राशि के लोगों के लिए कैसा रहेगा, इस साल में कौन ग्रह कब आपके जीवन को प्रभावित करेगा, इस दौरान आपके व्यापार में, व्यवसाय में, शिक्षा में क्या परिवर्तन होंगे, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन कैसा होगा और आने वाले साल में कौन-कौन से बड़े बदलाव आपके जीवन में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों धनु राशि के लोगों के लिए राशि स्वामी देवगुरु बृहस्पति हैं, जो साल की शुरुआत में आपके पंचम भाव में विराजमान होंगे और वह अपने मित्र मंगल की राशि मेष में स्थित रहकर आपके नवम भाव, आपके एकादश भाव और प्रथम भाव को देखेंगे। तो ऐसे में आपके निर्णय लेने की क्षमता का विकास होगा। संतान से संबंधित कोई शुभ समाचार आपको मिलेगा। आपकी बुद्धि सही दिशा में रहेगी। शिक्षा को लेकर भी आप जागरूक रहेंगे। बेहतर तरीके से शिक्षा ग्रहण करने में सक्षम होंगे। कुछ लंबी यात्राओं पर भी जाना होगा। धार्मिक विचारों का जन्म होगा, यानी आप अध्यात्म की ओर समर्पित होंगे। इस दौरान मान सम्मान भी बढ़ेगा, अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। साल के उत्तरार्ध में 1 मई को देवगुरु बृहस्पति छठे भाव में आकर आपके खर्चों में वृद्धि करेंगे। स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं से गुजरना पड़ सकता है। शनि महाराज पूरे वर्ष तीसरे भाव में रहकर आपके साहस और पराक्रम को बढ़ाएंगे। इस दौरान आपके मित्रों का, सहकर्मियों का पूरा सहयोग आपको मिलेगा, जिसकी बदौलत आप अपने करियर में अच्छा प्रदर्शन करने में कामयाब होंगे। साल के शुरुआती छह महीने धनु राशि के लोगों को भाग्य और खुशहाली लेकर आएंगे। गुरु का पंचम भाव में होना आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। वहीं बृहस्पति की नवम भाव, ग्यारहवें भाव, लग्न भाव पर दृष्टि होने से महत्वपूर्ण प्रभाव भी पड़ेगा। अध्यात्म की ओर आपकी रुचि बढ़ेगी। आखिरी छह महीनों में गुरु के वृषभ राशि में यानी छठे भाव में गोचर करने से नकारात्मक प्रभाव आपकी सेहत पर पड़ेगा। तो लग्न भाव का स्वामी गुरु छठे भाव में गोचर करेगा, तो स्वयं को इस दौरान मुश्किलों में डालने का काम करेंगे। कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाने पड़ सकते हैं, तो इस समय थोड़ा सा आपको सावधान रहना होगा।
यहाँ तीसरे भाव का स्वामी शनि मूल त्रिकोण राशि यानी कुंभ में तीसरे भाव में साल भर रहेंगे और शनि की स्थिति आपके लिए काफ़ी सुफलदायी होगी। आपको अपने जीवन के हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी, आर्थिक स्थिति बेहतर बनी रहेगी, अच्छी सेविंग कर पाएंगे, आपकी इच्छाएं पूरी होंगी, पारिवारिक जीवन में खुशहाली होगी, आपसी रिश्ते भी मजबूत होंगे। राहु साल भर आपके पंचम भाव में रहेगा, केतु आपके दसम भाव में रहेगा। तो राहु की स्थिति के कारण आपको थोड़ा सावधान रहना होगा। जमीन प्रॉपर्टी की खरीद फरोख्त से जुड़े मामलों में सतर्क रहना होगा, क्योंकि यहाँ धोखाधड़ी के होने की आशंका बनेगी। घर बनवाने या घर की मरम्मत करवाने के लिए अच्छा समय नहीं रहेगा। पैसा अटकने से आप परेशान हो सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ आपको नज़र दोष लगने की संभावना रहेगी, जिसका असर आपके पारिवारिक जीवन पर पड़ेगा। वहीं केतु के दसम भाव में होने के कारण आपको व्यवसायिक जीवन में मेहनत करनी पड़ेगी। आपके हाथ में नई नौकरी के कई अवसर और प्रोजेक्ट आने के योग बनेंगे। तो ऐसे में आप अपने कार्य के प्रति समर्पित नजर आएंगे। छठे भाव से गुरु की दूसरे भाव पर दृष्टि होने के कारण आप बचत पर ध्यान देंगे। आर्थिक लाभ भी होने का जोखिम बना हुआ रहेगा। आर्थिक स्थिति के लिए बहुत अच्छा रहेगा। साल भर धन का आवागमन लगा रहेगा। हालांकि आखिरी छह महीनों में खर्चे बढ़ेंगे, तो ऐसे में अपने खर्चों पर ध्यान रखना होगा। बुध व्यापार का कारक है और दसम भाव कैरियर और सप्तम भाव साझेदारी का प्रतीक है। बुध के वक्री और दुर्बल होने की स्थिति में आपको सावधान रहना होगा, क्योंकि इस साल बुध कई बार वक्री होंगे। सबसे पहले 2 अप्रैल से लेकर 25 अप्रैल तक, फिर 5 अगस्त से 29 अगस्त तक, इसके बाद 26 नवंबर से 16 दिसंबर तक बुध वक्री होंगे। तो इस समय व्यापारी कोई भी बड़ा निर्णय ना लें। मार्च और अप्रैल का महीना विशेष रूप से सावधान रहें। 23 सितंबर से 10 अक्टूबर के बीच का समय व्यापारियों को बढ़ाने और साझेदारी में काम करने के लिए उत्तम साबित होगा। 1 मई 2024 तक का समय धनु राशि के छात्रों के लिए बेहद खास होगा, क्योंकि इस समय नवम भाव में गुरु और शनि का गोचर आपको लाभ देने का काम करेगा, यानी पंचम और नवम भाव में। तो उच्च शिक्षा की चाहत रखने वाले छात्रों की इच्छा पूरी होगी, विदेश जाने का मौका मिलेगा, टीचर्स का, गुरुजनों का पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा। यह समय नौकरी की तैयारी और विदेश जाकर आगे पढ़ाई करने के लिए सकारात्मक साबित होगा। वहीं साल के पहले छह महीने प्रेमियों के लिए बहुत अच्छे रहेंगे, क्योंकि प्रेम और रोमांस के पंचम भाव में गुरु विराजमान होंगे, जो आपके रिश्तों को मजबूत करेंगे। शादी में बंधन के योग बनेंगे। जो लोग अकेले हैं उन्हें सपनों का साथी मिलने की पूरी संभावना रहेगी, यानी प्रेम जीवन को लेकर आप काफी उत्सुक और जुनून भरे रहेंगे।
वैवाहिक जीवन सामान्य रहेगा। आपके सप्तम भाव पर इस साल कोई महत्वपूर्ण सकारात्मक या नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ेगा। बुध सप्तम और दसम भाव के स्वामी हैं। इसका प्रभाव निजी और व्यावसायिक संबंधों पर रहेगा। वैवाहिक संबंधों को लेकर थोड़ा सावधान रहना होगा, क्योंकि बुध की वक्री अवस्था आपको परेशान कर सकती है। आप दोनों के बीच कुछ गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं, तो ऐसे में जीवन साथी की सेहत में गिरावट आने से मन परेशान हो सकता है। मार्च और अप्रैल के महीने में खास तौर पर अपने साथी से बहस करने से बचना होगा। वहीं दूसरी ओर 23 सितंबर से 10 अक्टूबर का समय आपके वैवाहिक जीवन के लिए बहुत शुभ होगा, क्योंकि इस समय बुध उच्च स्थान में विराजमान होंगे। स्वास्थ्य की दृष्टि से साल में कुछ उतार चढ़ाव आएंगे। गुरु के आपके लग्न भाव पर जब दृष्टि होगी तो स्वास्थ्य के लिए समय अच्छा होगा। हालांकि अगर आप अपनी सेहत को नज़रअंदाज करते हैं तो इस गोचर के दौरान आलस्य आपको मिलेगा, जिससे आपका वजन बढ़ सकता है। साकली साल के आखिरी छह महीनों में सेहत पर ध्यान रखना होगा। गुरु की स्थिति पूरे साल आपकी संतान के लिए अच्छी होगी। शुरू के छह महीने तो आपके लिए बेहद खास होंगे। हालांकि बाद के छह महीनों में शारीरिक चुनौतियों से बचने में आपको गुरु सक्षम बनाएंगे और संतान से संबंधित सुख प्राप्त आपको होगा। पूरे साल शनि की कृपा भी आप पर बनी होगी। 2024 में अप्रैल का महीना सबसे लिए सबसे खास होगा। इस महीने में आप वाहन खरीद सकते हैं, आपका सपना पूरा होगा। यदि आप कोई संपत्ति खरीदना चाहते हैं तो वहां भी आपको सफलता प्राप्त होगी। धनु राशि के स्वामी ग्रह देवगुरु बृहस्पति हैं, तो धनु राशि के लोगों का भाग्यशाली अंक 3 और 7 है। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता दी दोस्तों।